तो हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. तो सी डब्ल्यू टी में आपका स्वागत है। तो किसी भी शेयर में हम लोग इन्वेस्ट करने से पहले उस शेयर की क्या क्या चीज़ें हैं जो हम लोगों को पता होनी चाहिए कि मार्केट कैप क्या है, पी रेशियो क्या चल रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस चीज़ में कन्फ्यूजन होता है कि हाँ मार्केट रेशियो क्या होता है और पी रेशियो क्या होता है, बुक वैल्यू बुक वैल्यू किसे बोलते हैं यही नहीं लोगों को पता होता है, आर ओ सी क्या होता है और आर ओ ई क्या होता है। तो इस इस वीडियो में सारी इस इस इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा और एक एक करके बताया जाएगा कि किसी शेयर में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो उस शेयर में सबसे पहले आपको क्या देखना चाहिए। तो सबसे पहले आते हैं मार्केट वैल्यू पर। तो मार्केट मार्केट वैल्यू क्या होती है? मार्केट वैल्यू ही मार्केट कैप होती है। टोटल मार्केट वैल्यू जो होती है कंपनी के शेयर्स का कुल मूल्य दर्शाता है, क्योंकि उसका प्राइस कितना है वो दर्शाता है कि मार्केट कैप अगर बढ़ेगा तो शेयर्स की कीमत बढ़ेगी, मतलब अगर शेयर्स बढ़ेंगे तो मार्केट कैप बढ़ना चाहिए। अगर जैसे रिलायंस का शेयर है, इनके जो शेयर्स की कीमत बढ़ रही है तो रिलायंस जो अंबानी जी हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट में आ रहे हैं, उनकी जो कंपनी है वो प्रॉफिट में आ रही है और शेयर बढ़ रहे हैं, तो शेयर बढ़ रहे हैं। बट जो शेयर्स की कैटेगरी होती है, शेयर्स की कैटेगरी होती है वो एक लार्ज कैप होती है, एक मिड कैप होती है और दूसरा स्मॉल कैप होती है। तो ये तीन कैटेगरी होती हैं। तो इन तीनों कैटेगरीज मैं यही बताना आपको चाहूँगा कि लार्ज कैप जो कैटेगरी वाले शेयर्स होते हैं, जो कंपनियां लार्ज कैप वाली होती हैं उनमें, या कम से कम मिनिमम मिड कैप वाली होती हैं उनमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। जो स्मॉल कैप कंपनियां होती हैं वो एक तरह से सट्टेबाजी होती है, क्योंकि इसमें पेनी स्टॉक होते हैं और पेनी स्टॉक का कोई भी कुछ भी पता नहीं कि कब ये स्टॉक मतलब कि F I I D I I के हाथ में ही होते हैं ये स्टॉक, जो कि काफ़ी ज़्यादा उनके हैंडल जो जो वो हैंडल करते हैं उन्हीं के हिसाब से ये शेयर काम करता है, ऊपर नीचे उन्हीं के अपर सर्किट या लोअर सर्किट उन्हीं के हिसाब से लगाता है। तो जो भी है, अगर मिड कैप जो आपको R O E R O C अच्छा दे, क्योंकि ज़्यादातर F I I D I I ही खरीदते हैं क्योंकि उन्हें लोगों को फंसाना होता है। अभी आपने जल्द में ही देखा हो अरशद वारसी वाला केस, तो मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप जो स्मॉल कैप होता है, स्मॉल कैप से दूर ही रहिए। स्मॉल कैप से दूर रहेंगे तभी आपको लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट होता हुआ दिखेगा। तो इसके बाद जो मार्केट वैल्यू मतलब मार्केट कैप तो आपको पता चल गया कि जो शेयर होते हैं उनकी कीमत बढ़ेगी तो मार्केट कैप भी बढ़ेगी। तो इसके बाद होता है पी पी ई क्या होता है? किसी किसी मतलब कि किसी शेयर किसी शेयर में अगर हम लोग पी ई देखते हैं तो वो क्या होता है? लोग बोलते तो हैं पी ए हाई होना चाहिए या लो होना चाहिए, बट होता क्या है? Price earning ratio, price earning ratio, तो प्राइस अर्निंग रेशियो क्या होता है? साधारण मतलब इसका यह होता है कि कितने रुपए लगाने पर कितने रुपए मिलेंगे। हाँ सही बोल रहा था। तो इस जो ये जो कंपनी है इस पर कितने रुपए कितने रुपए लगाएं तो हमको प्रॉफिट यहाँ पर कितना हो, तो ये होता है पीई। तो पीई क्या होता है? तो पीई का मतलब कितना होना चाहिए, अगर किसी कंपनी का पीई देख रहे हैं तो कितना होना चाहिए, कम से कम 16 से 20 के बीच में होना चाहिए। 16 से 20 गुना होगा पीई तभी आपके लिए अच्छा शेयर है वो, और औसतन 18 होना ही चाहिए। तो पीई रेशियो जितना कम होगा उतना ही पीई रेशियो आपके लिए अच्छा होना चाहिए होगा। तो ज़्यादातर व्यापार और निवेश को देखकर ही पीई रेशियो होता है उस शेयर में इन्वेस्ट करें। तो इसके बाद आता है बुक वैल्यू। बुक वैल्यू क्या होता है? तो बुक वैल्यू हम लोग, आपको बहुत ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, बट ये जानिए कि एसेट और लाइबिलिटीज़, मतलब आपके पास कितना एसेट है और कितनी लाइबिलिटीज़ हैं। तो एसेट में से लाइबिलिटीज़ घटा दीजिए, जो बचेगा वही कंपनी का बुक वैल्यू मतलब वास्तविक वैल्यू है। एसेट क्या होते हैं? एसेट जो शेयर, और शेयर जो उसके बाद जो लाइबिलिटी होती है वो होता है हम लोगों की कर्ज, कितना कर्ज ले रखा है। तो जितना जितने शेयर की वैल्यू है उसमें से कर्ज कर्ज को घटा दीजिए और उसके बाद जो वैल्यू बचेगी तो वही बुक वैल्यू होती है। आता है आर ओ सी ई। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है Share Market के किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करने का। तो ये दस से दस से ऊपर होना चाहिए, दस से ऊपर होना चाहिए, जितना अधिक उतना अच्छा। मतलब ये आर ओ सी जितना अधिक होगा उतना ही शेयर के लिए अच्छा होगा, शेयर के लिए अच्छा होगा। जितना आर ओ सी अच्छा उतना शेयर अच्छा। तो समझ रहे हैं, जितना अधिक होना होगा उतना ही आपके लिए अच्छा होगा इन्वेस्ट करने के लिए। तो लगभग ये उन्नीस परसेंट परसेंट के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो उन्नीस परसेंट होना ही चाहिए किसी शेयर में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उससे पहले आर ओ सी ये देखिए उन्नीस परसेंट है या कि नहीं। तो इसके बाद जो अगला कंपोनेंट हम लोगों को आता है वो होता है R O E. R O E अगला कंपोनेंट होता है आर ओ ई। तो रिटर्न, इसे क्या बोलते हैं? Return on equity, return on equity. तो ये भी आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में आने की ज़रूरत नहीं, ये भी आर ओ ई क्या, आर ओ ई भी दस से ऊपर होना चाहिए, दस से ऊपर होना चाहिए, समझ रहे हैं। तो इसके हिसाब से कंपनी, आर ओ ई का मतलब यही होता है कि कंपनी किस हिसाब से प्रदर्शन कर रही है, उसका आय को मापने के लिए ही आर ओ ई, आर ओ ई देखा जाता है। तो आर ओ ई कम से कम पंद्रह से बीस परसेंट होना चाहिए। जै-, जैसा आर ओ सी वैसे वैसा ही। अब आपको मैं क्लियर कर देता हूँ, जैसे आर ओ ई और ये आर ओ सी ई। तो जैसा ये पंद्रह से बीस परसेंट, बीस परसेंट मान के चलिए, तो ये भी उन्नीस से बीस परसेंट होना चाहिए कम से कम, ठीक है। तो यही है कि आप बीस परसेंट लगभग होना चाहिए, ये, ये भी बीस परसेंट होना चाहिए। ये बढ़ेगा अच्छा है, ये बढ़ेगा अच्छा है। तो, तो हम लोग किसी शेयर में अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उससे पहले ये चीज़ें देखना ज़रूरी है। तो इस चैनल पर आपको जो शेयर्स अच्छे R O E, market cap, जो कि, अ, मार्केट में, अ, अपना, अ, लार्ज कैप की वजह से आगे हैं, तो उनके जो शेयर्स होते हैं तो उनके बारे में आपको इस चैनल पर बताया जाएगा। और ये शुरुआत है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें एंड हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you so much इतना प्यार देने के लिए।